कैसे हो? I think सभी सभी अच्छे हो गए। आप सभी के लिए एक अच्छी रिक्रूटमेंट आई है। लगभग नाइन टू मतलब लगभग बोलूँ तो बानवे सौ पोस्टें हैं, नाइन टू डबल ज़ीरो, ठीक है। तो अच्छी पोस्ट है। और सबसे अच्छी बात क्या होती है कि जो चीज़ें फिक्स कर देता है, बेसिकली अगर मैं पैरामिलिट्री फोर्सेस की बात करूँ तो इनका कुछ अलग ही सिस्टम चलता है। लेकिन अभी हाल ही पे आपने B S F R O R M का देखा था और सी आर पी एफ का एक रिक्रूटमेंट अभी हाल ही पे आया था, सी आर पी एफ था या सी I S F था, इसका पेपर हो चुका है, आंसर किया आना है, ठीक है। एक से दो दिन में उसका भी आ जाएगा। वहीं पे एक अच्छी पोस्ट निकल के सी आर पी एफ की तरफ से फिर से आई है। पहले मैं इंपॉर्टेंट चीज़ें बताऊंगा। नोटिफिकेशन आपको Telegram चैनल Online Education पे देखने को मिलेगा, O N L I N E O N L I N E education E D U C A T I O N, ठीक है। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप जाके वहाँ पे खुद पढ़ लीजिएगा। पूरी डिटेल्स यहाँ पे हम डिस्कस करने वाले हैं। आपका कोई भी डाउट आ रहा हो तो कमेंट में आस्क कर लीजिएगा। सबसे पहली डेट यहाँ पे क्या है, फॉर्म कब से फिल किए जाएंगे तो मार्च, ठीक है, इसी महीने से आपके फॉर्म फिल किए जाएंगे 27 तारीख से, ठीक है। लास्ट डेट की बात करता हूँ तो लगभग एक महीने का आपको फॉर्म फिल करने के लिए टाइम होगा। और एडमिट कार्ड की डेट दे रखी है यहाँ पे, आपके जून पे एडमिट कार्ड आ जाएंगे और आपका जुलाई 1 जुलाई से 13 जुलाई के बीच में आपका पेपर होगा। ये चीज़ मतलब बहुत अच्छी लगती है कि भाई पहले से ही चीज़ें फिक्स करा दी हैं, ठीक है। अब कोविड ना आ जाए, अदरवाइज अब ऐसा कुछ खैर होने वाला नहीं है। क्या क्या चीज़ें होंगी, कैसा क्या होगा, वो सब यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे। थोड़ा सा मुझे यार जुकाम और फीवर काफ़ी टाइम से है, तो आवाज़ अगर सही ना लग रही हो तो मैनेज कर लीजिएगा आप। The recruitment process will consist of, uh, consist of computer based test, physical standard test, physical efficiency test, ठीक है। पहले मतलब पेपर होने वाला है, ऑनलाइन आपके फॉर्म फिल कराए जाएंगे। क्या कैसा क्या सिस्टम होगा, पैटर्न होगा, हम सब के सब यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए धीरे धीरे हम डिस्कस करते हैं। सैलरी की बात कर लेते हैं तो लेवल थर्ड का जॉब होगा, काफ़ी अच्छी खासे यहाँ पे है। और पोस्ट की बात कर लेते हैं तो देख लीजिए बानवे सौ बारह पोस्ट होने वाली है टोटल। मेल की बात कर लेते हैं तो सर मेल के लिए काफ़ी अच्छी पोस्ट है, फीमेल के लिए भी है, फिर फीमेल के लिए काफ़ी कम पोस्ट है। ओके, आगे बात कर लेते हैं technical tradesman vacancies to be filled through constable, technical tradesman, इन तीनों के थ्रू वैकेंसी यहाँ पे की जाएंगी। डिफरेंट डिफरेंट स्टेट की यहाँ पे वैकेंसी मेंशन की गई है। अगर हम बात कर लेते हैं बिहार स्टेट हमें यहाँ पे दिखाई दे रहा है, जहाँ पे सबसे ज़्यादा पोस्ट अभी इस वाले फ्रेम पे दिखाई दे रही है, 726 पोस्ट। ऐसे ही आंध्रा का देख लीजिए आप, यहाँ पे जो भी स्टेट है ना भाई साहब, आप अपने सामने का देख सकते हो। अगर जो भाई हरियाणा से बिलोंग करता है एक सौ छाछठ पोस्ट है आपके इधर का, गुजरात का 425 पोस्ट दिखाई दे रहा है। और ऐसे हिमाचल का देख लीजिए, अलग अलग का हर एक स्टेट का यहाँ पे मेंशन कर रखा है, ठीक है। टोटल यहाँ पे दे रखा है इक्यानवे सौ पाँच पोस्टें होने वाली हैं। सबसे ज़्यादा उत्तर प्रदेश की पोस्ट मुझे यहाँ पे दिखाई दे रही है। वेस्ट बंगाल पे भी काफ़ी अच्छी खासी पोस्ट है, 707 है, उत्तर प्रदेश की 1340 है। और अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट स्टेट, राजस्थान की देख लीजिए, पंजाब की देख लीजिए, सिक्किम, राजस्थान की लगभग चार सौ तिरसठ पोस्ट है। तमिलनाडु पे भी बहुत अच्छी खासी पोस्टें होने वाली हैं, 579। और वुमेन का भी यहाँ पे ऑलरेडी मेंशन कर रखा है। अच्छा, किसमें नेम ऑफ स्टेट, किसमें कितनी पोस्टें हैं वो चीज़ यहाँ पे मेंशन कर रखा है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
ये फीमेल का था। वैकेंसीज फॉर पायनियर विंग, इसके बारे में कभी बाद में बात करेंगे कि क्या है वो स्पेसिफिक चीज़ है इसमें, मतलब अलग अलग ten percent vacancies are earmarked for ex serviceman, okay ठीक है, ये मतलब उतना ज़रूरी नहीं है, जो चीज़ें ज़रूरी होंगी, आप इंडियन हैं। एज लिमिट की बात कर लेते हैं। देखो अलग अलग पोस्टों के लिए अलग अलग एज यहाँ पे रखी गई है। तो कांस्टेबल ड्राइवर के लिए पोस्टें हैं यहाँ पे, तो इक्कीस से सत्ताईस साल आपका एज होना चाहिए। कांस्टेबल और कॉबलर कारपेंटर के लिए जो एज रखी गई वो अठारह से तेईस साल के बीच में एज यहाँ पे रखी गई है। और उसके बाद S C S T category से अगर आप बिलोंग करते हो तो भाई साहब आपको पाँच साल का एज रिलैक्सेशन मिलेगा। ओबीसी से आते हो तो आपको तीन साल का एज रिलैक्सेशन यहाँ पे मिलने वाला है। आगे बढ़ते हैं, और भी चीज़ें हैं जो हमें यहाँ पे डिस्कस करनी है। आ, सारी की सारी चीज़ें आपकी सही होनी चाहिए। और एक्स सर्विसमैन, ओके ओके, जो चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं वही चीज़ें यहाँ पे डिस्कस करेंगे। Process of certification, format of certificate, okay नहीं जरूरी है ये, ये उनका सर्टिफिकेट का है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की हम यहाँ पे बात कर लेते हैं, ठीक है। अगर कोई ड्राइवर पोस्ट के लिए करना चाहता है तो यहाँ पे क्या टेक्निकल क्वालिफिकेशन, उनके पास हैवी ट्रांसपोर्ट का मतलब हैवी लाइसेंस होना चाहिए, सिंपल सी बात है। चलो फॉर अदर ट्रेड्समैन पोस्ट के लिए एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात कर लेते हैं। तो अदर पोस्ट के लिए अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन पे मैट्रिकुलेशन आपको पास होना चाहिए। और उसके बाद और कुछ ऐसा आर्मी, ठीक है, और अच्छा ठीक है, बस अगर आप यहाँ पे मैं और ये लगा हुआ है मतलब इसके बाद ये अगर है तो ठीक है, नहीं है तो कोई बात नहीं है, ठीक है। और यहाँ पे जो टेक्निकल क्वालिफिकेशन है इसमें मतलब must be proficient and worked in respective trades, आपको उस ट्रेड में मतलब प्रोफिशिएंट मतलब आपकी नॉलेज होनी चाहिए पर्याप्त, और ऐसा कुछ नहीं यहाँ पे सर्टिफिकेट का नहीं बोला है तो वो ठीक है, आप सभी इतने एक्सपर्ट हो, कोई बात नहीं। आगे बढ़ते हैं, इसका मुझे इंपॉर्टेंट चीज़ है हाउ टू अप्लाई, फॉर्म कैसे फिल करना होता है, जैसे सब फॉर्म फिल किए जाते हैं इसका भी सर उसी तरह से होगा। अब एग्जाम सेंटर सिटी की बात कर लेते हैं। सबसे पहले पेपर ही आपका होने वाला है, तो आंध्रा के यहाँ पे हर एक सिटी को कवर किया गया है, हरियाणा के हर एक सिटी को मोस्टली कवर किया गया होगा। तो पेपर सिटी की कोई बात नहीं है, पेपर आपको अपनी सिटी पे देने को मिल जाएगा, क्लोज से क्लोज पे देने को मिल जाएगा। अब मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग यहाँ पे आ जाती है computer based test. The computer based test will be consist of one objective type paper. अब मोस्ट इंपॉर्टेंट तो हमें यही है ना, मेन टारगेट तो अपना यही है, तो हम ये देख लेते हैं। Computer based test, the computer based test will consist of one objective type paper containing hundred question carrying hundred marks with the following composition. Okay, ये एक चीज अच्छी यहाँ पे आपको फिर से देखने को मिल जाएगी कि हिंदी और इंग्लिश और टाइम आपके पास बहुत अच्छा खासा। आपका रीजनिंग 25 क्वेश्चन 25 मार्क आएंगे, रीजनिंग 25 क्वेश्चन 25 मार्क, जीके 25 क्वेश्चन 25 मार्क, मैथ्स 25 क्वेश्चन 25 मार्क। वहीं पे इंग्लिश हिंदी में आप मतलब कोई भी एक चूज कर सकते हो, 25 क्वेश्चन 25 मार्क, ठीक है। दो घंटे का आपको पेपर करने के लिए समय मिलेगा। काफी अच्छी खासी रिक्रूटमेंट मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से आप सभी के लिए हो सकती है।
पेपर आपका बोथ लैंग्वेज पे होगा, पॉइंट टू फाइव का आपके पेपर में निगेटिव मार्किंग भी रखा गया है यहाँ पे, ठीक है। और पेपर का जो लेवल होगा वो टेन प्लस टू के मतलब टेंथ के लेवल पे होगा, ये यहाँ पे मेंशन कर रखा है वन पॉइंट सिक्स पॉइंट पे आप देख सकते हैं यहाँ पे। और पेपर से पहले आपको मॉक भी लगाने को दिया जाएगा, ऑफिशियल वेबसाइट पे चीज़ मेंशन कर रखा है। सिलेबस की बात कर लेते हैं तो देख लो यहाँ पे सिलेबस भी उन्होंने बता रखा है कि कैसा क्या आ, मतलब वो होगा। अब एक स्टेप हम यहाँ पे निकलते हैं, <coughs> अब हम थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और देखते हैं। देखो उसके बाद फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट हमें बता रखे हैं, जब पेपर क्लियर होगा तब आपका ये नेक्स्ट होने वाला है, ठीक है। देखिए तो सबसे पहले आपका पीएसटी होगा जिसमें हाइट आपका 170 मतलब कि उसके बाद आपका जैसे पेपर होगा उसके बाद ये होगा, हाइट आपका 170 सेंटीमीटर फीमेल का और फीमेल का 157 सेंटीमीटर। कुछ को एज रिलैक्सेशन भी मिलेगा, वो यहाँ पे देख सकते हो। एसटी कैटेगरी के कैंडिडेट को एज मतलब कि रिलैक्सेशन मिलेगा यहाँ पे, एज नहीं, हाइट में 162.5, 150.0 मेल एंड फीमेल के लिए। आगे बढ़ते हैं सर। ओके ओके, ये मेघालय से और इधर से जो मराठास डोगरास है सर, आपका हाइट यहाँ पे ये मेंशन कर रखा है, आप पढ़ लीजिएगा, ठीक है। आपके सामने चीज़ें दिखाई दे रही हैं, वीडियो को पॉज करिए और पढ़ लीजिए, ठीक है। अगर हम एक चीज़ डिस्कस करेंगे तो फिर वीडियो कुछ ज़्यादा ही लंबा हो जाएगा। चेस्ट की बात कर लेते हैं। नॉर्मल आपका चेस्ट आपका 80 होना चाहिए, एक्सपेंड करने पे 5 सेंटीमीटर आप एक्सपेंड कर दो, बस इतना ही ठीक है, ठीक है। और all candidate belonging to the S C S T category date मतलब एस सी कैटेगरी के जो भी कैंडिडेट है 76 नॉर्मल होना चाहिए 5 सेंटीमीटर एक्सपेंड करने के बाद। आगे बात करते हैं और भी थोड़ा सा, ठीक। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं फिजिकल इफिशियंसी टेस्ट की, पीईटी, जो काफी डिफिकल्ट मुझे नहीं लग रहा है, इजी है ये। इन पोस्टों के लिए यहाँ पे आप सभी देख सकते हो। फिजिकल इफिशियंसी टेस्ट जो होगा 5 किलोमीटर का रनिंग होगा 24 मिनट में, ये मेल के लिए। फीमेल के लिए 1.6 किलोमीटर का रनिंग होगा 8:30 मिनट में। आगे सेम टू सेम यहाँ पे ये इत, इतनी पोस्टों के लिए था, ठीक है, ये इतनी पोस्टों के लिए था। ये यहाँ पे painter, carpenter, brass band, cobbler और टेलर के लिए था। अगर बात कर लेते हैं यहाँ पे कुक, वाटर कैरियर, इन सभी के लिए 1.6 किलोमीटर का रनिंग होगा, 10 मिनट समय मिलेगा, जबकि फीमेल के लिए 12 मिनट का टाइम मिलेगा। ओके, यहाँ पे और भी कुछ चीजें मेंशन कर रखी हैं। There is no vacancy for Ladakh UT for the post of constable technical tradesman. Okay, आप सभी इतना समझ जाते हो इंग्लिश, अभी बार बार हर एक पॉइंट को यहाँ पे वेट आपके हाइट के अकॉर्डिंग होना चाहिए। ट्रेड टेस्ट देख लेते हैं। Candidate will be shortlisted for trade test from the pool of candidate who qualify in CBT, PST and PET. जैसे ही आप यहाँ पे सबसे पहले आप पेपर क्लियर करोगे, पीएसटी क्लियर करोगे, पीईटी क्लियर करोगे, मतलब आप मान लो पेपर क्लियर करोगे, फिजिकल वगैरह क्लियर कर लोगे, फिर आपका ट्रेड टेस्ट भी यहाँ पे होगा। वो क्या होगा, ट्रेड टेस्ट आपका कराया जाएगा एंड क्वालिफाइंग इन नेचर होगा। Out of 50 mark for practical trade test a candidate must secure 20 marks. केवल पास करना होगा और 50 में से आपको 20 मार्क वहां पे लाने होंगे, डेफिनेटली वो आपका हो जाएगा।
ड्राइवर के बारे में मेंशन कर रखा है, फिटर, बर्गलर, टेलर, कॉबलर, इन सभी के बारे में यहाँ पे चीज़ें हमें अच्छे से बता रखा है। आगे बढ़ते हैं, थोड़ा सा नीचे चलते हैं और भी चीज़ों को डिस्कस कर लेते हैं। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन अभी उतना कोई ज़रूरी है नहीं, और, और डिटेल्ड मेडिकल एग्जामिनेशन भी आपका होने वाला है। आई एग्जामिनेशन क्या होगा, कैसा क्या होगा, इसका भी कोई दिक्कत नहीं है। तो ये था आपका रिक्रूटमेंट का शॉर्ट में प्रोसेस। मोड ऑफ सिलेक्शन मैंने आप सभी को बता दिया है। सीबीटी होगा, पीएसटी पीईटी होगा, ट्रेड टेस्ट भी होगा। और पेपर के लिए अगर बात कर लेते हैं तो 30% कैंडिडेट को पास होने के लिए नंबर लाने पड़ेंगे। और उसके बाद E W S O B C twenty five percent, जबकि ऑल अदर कैटेगरी के कैंडिडेट 20% में क्लियर कर पाएंगे। ठीक है, बाकी आप सभी का कोई भी डाउट आ रहा हो तो आप कमेंट में जरूर आस्क करिएगा, तो मैं वो नेक्स्ट सेशन में कवर कर दूंगा। और बाकी बस यही चीज़ें थी जो मुझे आप सभी के साथ में शेयर करनी थी। 50 पेजेस का था, मैंने देखो आपको कितने समय में लगभग 10 मिनट में सारी चीज़ें अच्छे से समझा दी हैं। फिर भी अगर आपको कोई चीज़ें समझ में ना आई हो तो ज़रूर कॉमेंट सेक्शन में आस्क करिएगा, आपको आपका हर एक डाउट क्लियर कर देंगे। बाकी वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच, जय हिंद। And if you like it definitely like कर दीजिएगा और टेलीग्राम पे नहीं जुड़े हो जुड़ जाइएगा। Online Education के नाम से अपना टेलीग्राम चैनल है। थैंक यू, जय हिंद एंड ऑल द बेस्ट.